Hi guys, welcome to YouTube channel technicalzipper। आज मेरे चैनल में आप सभी लोग का स्वागत है। सो गाइस, आज की इस वीडियो में आप सभी लोग को बताने वाला हूं, यदि आप लोग फ्रॉड एप्लीकेशन से लोन लिए हैं, कैसे आप उससे बचना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आपको पूरा कंप्लीट तक वॉच करना होगा। यदि इस वीडियो को पूरा कंप्लीट तक वॉच नहीं करते हैं तो आपको समझ में नहीं आ पाएगा कि फ्रॉड एप्लीकेशन से एग्जैक्टली कैसे बचे। आप बार बार रिपेमेंट कर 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 थक जाइएगा, लेकिन वो लोग आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला है। सब आपसे ऐसे ही बार बार हरासमेंट करवाए करेगा सब और कॉल करेगा सब, और आपको काफ़ी तकलीफ देगा, काफ़ी आपको परेशानी देगा। तो कैसे हम लोग उनसे पीछा छुड़ा सकते हैं, क्या तरीका है, क्या नहीं है, तो आज की वीडियो में यहाँ पर डाटा रिमूव के बारे में तो आप जानते ही होंगे भाई, हम डाटा रिमूव कराते हैं, लेकिन आपको आज की इस वीडियो में मोटिवेट भी करने वाले हैं कि भाई एग्जैक्टली में आपको करना क्या चाहिए। यदि चलिए भाई वो तो मतलब कि हम करा देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन एग्जैक्टली में जो लोग रिपेमेंट करते रहते हैं आ, करते रहते हैं उनको मतलब कि हम संदेश देना चाहते हैं कि आपको मतलब कि एग्जैक्टली में क्या करना चाहिए। तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट तक वॉच कीजिए, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कीजिए दबाकर वीडियो, ताकि कोई भी आपका दोस्त रिश्तेदार यदि फंसा होगा तो भाई इससे बाहर निकल सकता है और बता नहीं रहा होगा कि भाई हम फंसे हुए हैं। क्या होता है ना कि लोग सोचते हैं कि भाई हम उनको क्यों बताएं, हम तो इतने पढ़े लिखे हैं, हम यदि बताएंगे तो हम पर लोग हंसने लगेंगे कि भाई हम कैसे फंस गए इसके चक्कर में। तो मेरा अक्सर आप लोग वीडियो देखा होगा तो कॉल वॉल से मतलब कि हम बात विचार करते रहते हैं, समझ गए ना। तो चलिए यहाँ पर तो किसी का भी मैसेज नहीं है, मोबाइल को यहाँ पर साइड में रख दिए, बाकी आपको टिप्स देना हम स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए, कोई भी आप फ्रॉड एप्लीकेशन में फंसे हुए हैं तो यहाँ पर आईफोन में भी काफ़ी फ्रॉड एप्लीकेशन चल रहा है एंड्रॉयड के मुकाबले। एंड्रॉयड में तो भाई यहाँ पर तो एप्लीकेशन तो कम हो गया है, चलता है तो बहुत चलता है भाई, समझ गए ना। पहले बहुत चलता था एंड्रॉयड में, तो अभी कम हो चुका है एंड्रॉयड में चलना। आईफोन में बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन रन कर रहा है, फ्रॉड एप्लीकेशन। भाई आईफोन बोलता है कि बहुत सिक्योरिटी है, ये है वो है, लेकिन कुछ यहाँ पर नहीं रहता है, उसमें भी कॉन्टैक्ट लिस्ट चला जाता है। एंड्रॉयड में जैसे कॉन्टैक्ट लिस्ट जाता है सबका, वैसे आईफोन यूज़र भी है, जो लोग आईफोन यूज करते हैं तो उनका भी मतलब कि कॉन्टैक्ट लिस्ट चला जाता है, एंड्रॉयड वालों को भी चला जाता है और आईफोन वाले को भी चला जा रहा है। भाई यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है जितना भी अभी application DV cash, instant lend, क्या क्या ये एप्लीकेशन का नाम है, सिद्धार्थ का, ये सब जो एप्लीकेशन है, बलसाम, और ये सब एप्लीकेशन आईफोन में रन कर रहे हैं, समझ गए। ये सब एप्लीकेशन आईफोन में रन कर रहे हैं। जो जो व्यक्ति मतलब कि लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनको क्या पता भाई फ्रॉड एप्लीकेशन है कि रियल एप्लीकेशन है। उन्होंने लोन के लिए अप्लाई कर दिया तो जस्ट उनके अकाउंट में इक्कीस सौ, अठारह सौ, पंद्रह सौ, एक हज़ार, चाहे किसी को पैसा दे भी नहीं रहा है, पैसा दे भी नहीं रहा है तब पर भी उनको ब्लैकमेल कर रहा है, उनसे पैसा मांग रहा है, बोल रहा है कि नहीं दोगे पैसा तो हम भेज देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तमाम तरह के उनको धमकियाँ मत भर रही मतलब कि मिल रही है कि भाई आपके साथ ये कर देंगे। वो पैसा लिए भी नहीं है तब पर भी उनको धमकी दे रहा है। तो कहने का मतलब यही है कि भाई ये एप्लीकेशन से यदि आप लोन लेते हैं फ्रॉड एप्लीकेशन से लोन लेते हैं, यदि आप रिपेमेंट कर देते हैं, भाई सोचते हैं कि चलो भाई इतना ही पैसा है, उसका पैसा आया है पंद्रह सौ रिपेमेंट कर देते हैं, चाहे दो हज़ार पैसा आया है उन्हीं का पैसा हम रिपेमेंट कर देते हैं। यदि आप ये गलती कर देते हैं तो बहुत बड़े आप ट्रैप में फंस गए, समझ गए, बहुत बड़े आप ट्रैप में फंस गए। यदि आप ये गलती करते हैं तो आपको बिल्कुल भी रिपेमेंट नहीं करना है भाई, समझ गए ना। आप कोई भी एप्लीकेशन से लोन लिए हैं, फ्रॉड एप्लीकेशन से, सबसे पहले तो आपको रिपेमेंट नहीं करना है। मैं इस किस लिए ये बोल रहा हूँ कि रिपेमेंट नहीं करना है। यदि देखिए रिपेमेंट करते हैं तो कोई भी ब्लैकमेलर है, किसी भी चीज़ के लिए यदि आपको ब्लैकमेल कर रहा है, जैसे कि आप कोई मूवी वूवी देखे हैं, चाहे रियल लाइफ में भाई कोई भी ब्लैकमेलर है, किसी भी चीज़ के लिए ब्लैकमेल कर रहा है, वो काम करने में यदि आप राज़ी हो गए, वो काम करने में यदि आप राज़ी हो गए तो उसका और मनोबल बढ़ जाएगा, और ज़्यादा आपको एक्सट्रीम लेवल पर ब्लैकमेल, हरासमेंट ये सब करना स्टार्ट कर देगा। बोलेगा भाई कि नहीं दोगे पैसा तो तुम्हारे साथ ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसे मतलब कि करना वो लोग स्टार्ट कर देगा। तो कहने का मतलब यही है कि भाई आप लोग सबसे पहले जो रिपेमेंट के लिए सोचते हैं कि भाई रिपेमेंट कर देंगे तो पीछा छूट जाएगा, पीछा नहीं आपके और गले पड़ जाएगा। कितने लोग रिपेमेंट करते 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 थक गए, लेकिन उनका अभी तक पीछा नहीं छूटा। वो मेरा वीडियो देखें और डाटा रिमूव करवाएं तो ही उनका पीछा छूटा, अथवा उनका पीछा नहीं छूटा। तो उनका और मनोबल बढ़ गया भाई, पैसा जैसे दिए उनके हाथ में पैसा गया तो उनका और मनोबल बढ़ गया, और मनोबल बढ़ने के बाद वो ज़्यादा आपको एक्सट्रीम लेवल पर ब्लैकमेल हरासमेंट करना वो लोग स्टार्ट यहाँ पर कर दिए, आपको काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर देना स्टार्ट कर दिए भाई कि नहीं दोगे तो तुम्हारे साथ मतलब यही चीज़ करेंगे, समझ गया ना। तो कहने का मतलब यही है आप रिपेमेंट मत कीजिए, समझ गया ना, आप रिपेमेंट मत कीजिए। और जो जो लोग रिपेमेंट करते हैं तो भाई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट होगा। यदि आप लोग डाटा हमसे रिमूव कराना चाहते हैं, आपका हंड्रेड परसेंट हम डाटा रिमूव करवा देंगे। कोई भी आप एप्लीकेशन से फंसे हैं, आप कोई भी एप्लीकेशन से फंसे हैं, यदि आप रिमूव कराना चाहते हैं आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन भाई ये चीज़ है कि एप्लीकेशन को मोबाइल में नहीं रखना है। कितने सारे लोग ये डाटा रिमूव के लिए दे देते हैं, वो एप्लीकेशन को मोबाइल में रखे रहते हैं, समझ गए, हम एप्लीकेशन को मोबाइल में रखे रहते हैं और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मतलब कि झेलते रहते हैं, समझ गए ना। तो इसीलिए आपको एप्लीकेशन को मोबाइल में नहीं रखना है। यदि एप्लीकेशन को मोबाइल में रखते हैं तो रिमूव होने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। आ, यहाँ पर बोलिएगा भाई डाटा रिमूव करवाए थे लेकिन उनके पास परमिशन कैसे चला गया, तो आप एप्लीकेशन मोबाइल में रखे थे तो इसीलिए ये प्रॉब्लम यहाँ पर हुआ। तो इसीलिए भाई रिपेमेंट तो बिल्कुल भी नहीं करना है और एप्लीकेशन को भी मोबाइल में नहीं रखना है। जस्ट आपके अकाउंट में पैसा आ गया तो उसी टाइम आप एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए मोबाइल से, ताकि आपका डाटा ज़्यादा ना ले पाए। यदि डाटा ले तो कम ही मतलब कि कॉन्टैक्ट लिस्ट उसके पास जाए, चाहे गैलरी हैक करना चाहे तो गैलरी ना हैक हो, कॉल लॉग हैक ना हो, मैसेज भी ना हैक हो, तो एप्लीकेशन को उसी टाइम में अनइंस्टॉल कर दीजिए। आपके अकाउंट में पैसा आया तो होता क्या है कि जस्ट आपने अपना डिटेल डाले हैं तो बिना परमिशन का ही वो लोग अपने अकाउंट में पैसा डाल देता है। डालने के बाद आपको काफ़ी हरासमेंट, टॉर्चर ये सब करना स्टार्ट कर देता है। तो इसीलिए दोस्तों भाई बता देना चाहता हूं कि कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हैं तो सबसे पहले उसको आप रिव्यू कर लीजिए भाई वो एप्लीकेशन कैसा है, क्योंकि आज के टाइम में ऐसा है कि 10% मान लीजिए रियल एप्लीकेशन है तो 90% फ्रॉड एप्लीकेशन मतलब कि रन कर रहे हैं। इसमें एनबीएफसी भी पीछे नहीं है भाई। एनबीएफसी जो एप्लीकेशन है जैसे कि एम पॉकेट हो गया, रिंग हो गया, किस्त हो गया, ऐसे ऐसे एनबीएफसी एप्लीकेशन ये लोग भी कॉन्टैक्ट लिस्ट हैक करते हैं। यदि आप नहीं रिपेमेंट करते हैं तो कॉन्टैक्ट लिस्ट पर भी इनका भी कॉल जाना स्टार्ट हो जाता है। नहीं रिपेमेंट करते हैं तो कॉन्टैक्ट लिस्ट ये भी हैक करते हैं और कॉन्टैक्ट लिस्ट पर कॉल करेंगे, बोलेंगे कि आपने नहीं रिपेमेंट किया, इन्होंने लोन लिया था, आपका PAN card, Aadhaar card, loan detail, ये सब सारा चीज़ कॉन्टैक्ट लिस्ट वालों को शेयर करेंगे और उनको बताएंगे, ये सब सारा चीज़ लोग का करना स्टार्ट रहता है, समझ गए ना। तो इसीलिए भाई रिपेमेंट बिल्कुल भी नहीं करना होता है। कोई भी आप एप्लीकेशन से लोन लिए, फ्रॉड एप्लीकेशन से रिपेमेंट मत कीजिए। वही है एनबीएफसी एप्लीकेशन से आपका लोन है तो रिपेमेंट आप कर दिए तो भाई ये लोग पीछा छोड़ देगा, आपको टॉर्चर, आपको हरासमेंट नहीं करेगा, ये लोग पीछा छोड़ देगा। यही इसका ये नहीं कीजिएगा तो भाई तो काफ़ी ब्लैकमेल करेगा सब। तो कहने का मतलब है कि आपको रिपेमेंट बिल्कुल भी नहीं करना है फ्रॉड एप्लीकेशन का। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप लोग कर दीजिए और इस वीडियो को तो भाई आपको शेयर करना बनता है भाई। यदि इस वीडियो को शेयर नहीं करते हैं तो बहुत सारे लोग समझिए कि फंसे हुए हैं भाई, कोई कोई नहीं बताना चाहता। जैसे कि स्टार्टिंग में आपको बताएं, वो समझेंगे कि भाई क्यों बताएं, शर्म आ रही है, ये सब सारा चीज़। तो देखें तो थोड़ा मोटिवेट हो और हमसे आप लोग कॉन्टेक्ट करवा सकते हैं जो जो लोग फंसे हुए हैं इसमें। तो I hope video आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।